एक मार्च 2024 को बेंगलुरु के मशहूर Rameshwaram Cafe में बम धमाका हुआ था, जिसमें नौ लोग घायल हुए थे और उन्हें अस्पताल ले जाया गया था। ISH News ने इस पर एक वीडियो जारी किया था, इसे यहाँ इस लिंक पर देखें। अब इस खबर में एक अच्छी अपडेट आई है। 12 अप्रैल 2024 को मामले में दो मुख्य संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने संदिग्धों को ढूंढने और उन्हें गिरफ्तार करने में NIA की मदद की। दोनों में से Abdul Matheen Taha mastermind था, क्योंकि उसने ही विस्फोट की योजना बनाई थी और उसे अंजाम दिया था। और ये Mussavir Hussain Shazeb ही था जिसने cafe में IED रखा था। याद रखें, मुसाफिर ने बम रखा था और Mastermind अब्दुल था। आरोपियों को Kolkata से 180 किलोमीटर दूर एक छोटे शहर में गिरफ्तार किया गया। NIA ने बताया कि कैसे उन्होंने पुलिस के साथ मिलकर दोषियों को उनके ठिकाने से गिरफ्तार किया। धमाके के बाद मुसाफिर कई बसें बदलकर बैंगलोर से आंध्र प्रदेश भाग गया। उसने आंध्र प्रदेश से उड़ीसा और फिर अंत में Kolkata पहुंचने के लिए फिर से बसें बदली। इसके बाद उसने Kolkata के Kanthi नामक छोटे शहर तक 180 किलोमीटर की यात्रा की। हालांकि अब्दुल ने मुसाफिर के साथ यात्रा नहीं की। विस्फोट के बाद अब्दुल चेन्नई तमिलनाडु भाग गया।
Sorry to interrupt you, but just watch me for a bit. Check your mobile. There are so many calls and messages. Come on, check it. Do you see that? Now you know that IPL has ISL interpretation on Star Sports 3. Please do watch and do not forget.
वहां से उन्होंने Kanthi पहुंचने के लिए बसें बदली। दोनों ने अलग-अलग यात्रा की, लेकिन एक दूसरे के संपर्क में रहे और Kanthi पहुंचे। NIA को Kanthi में उनके ठिकाने का पता चला और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अद्भुत। NIA ने कहा कि अब्दुल आईएसआई अल हिंद के बैंगलोर मॉड्यूल से जुड़ा था और दोनों 2020 के आतंकवाद मामले में वांछित थे। कर्नाटक, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल के राज्य पुलिस ने NIA की जांच में मदद की।
CCTV footage के बिना NIA दोषियों को गिरफ्तार नहीं कर सकती थी। विभिन्न बसों में यात्रा कर रहे अपराधियों के कई दृश्यों ने उन्हें पकड़ने में मदद की। NIA के मुताबिक मुसाफिर की टोपी से ही NIA को दोनों की पहचान करने में मदद मिली। बम प्लांट करते समय मुसाफिर ने टोपी पहन रखी थी और इसी से NIA को संकेत मिल गया। कैफे और बसों के CCTV दृश्यों में मुसाफिर को वही टोपी पहने हुए दिखाया गया है। टोपी पर एक सीरियल नंबर भी था। टोपी को ट्रैक करने के बाद अधिकारियों को पता चला कि टोपी चेन्नई की एक दुकान से खरीदी गई थी। धमाके के बाद NIA ने दोषियों के बारे में जानकारी देने वालों को 10 लाख रुपए का नगद इनाम देने की घोषणा की थी। blast के दोषियों को ढूंढने और गिरफ्तार करने के लिए NIA ने काफी मेहनत की।